मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा स्वतंत्रता दिवस के मौके पर रोजगार को लेकर गलत आंकड़ा जारी करने के मामले को लेकर कांग्रेस ने सवाल उठाया है। भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट।
मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने 15 अगस्त पर जो भाषण दिया है, उस भाषण में जो उन्होंने जानकारियां दी हैं वो जानकारियां जो है मिथ्या हैं और उन्हीं जानकारियों में उन्होंने स्वयं अपना कंट्राडिक्शन किया है। मुख्यमंत्री जी ने ये जानकारी दी 15 अगस्त के पवित्र दिन पर कि 15 लाख मजदूर इस प्रदेश में आए थे, उनमें से 14 लाख को वो रोज़गार दे चुके हैं, जबकि 26 जुलाई को गृह मंत्री ने जो प्रेस को बताया था, जिसकी बाइट्स हैं, जिस पर मैंने काउंटर भी किया था, उसमें उन्होंने बताया था कि वो 1,92,000 लोगों को रोज़गार दिला पाए। तो ये बात मुख्यमंत्री को बतानी चाहिए कि 10 दिन के अंदर 12 लाख लोगों को उनने कहाँ से रोज़गार दिया। और गृह मंत्री जो 1,92,000 का फिगर बता रहे थे कि वो सच है कि मुख्यमंत्री ये जो 14 लाख बता रहे हैं ये सच है? और जनता से झूठ बोलने का आशय क्या है? और वो भी इतने पवित्र दिन, जिस दिन हमने आज़ादी कायम की, उस दिन जो है इतने पवित्र मंच से इस तरह की बात करना, ये इसका जवाब मुख्यमंत्री जी को देना चाहिए और जनता को बताना चाहिए। मुख्यमंत्री जी ने दूसरा ये जानकारी दी है कि इन 15 लाख मजदूरों में से 5 लाख मजदूर स्किल्ड पाए गए, उनके पास कुछ ना कुछ हुनर था, वो एक महत्वपूर्ण कोई ना कोई कौशल जानते थे। और इन 5 लाख लोगों में से उन्होंने खुद ही बताया है कि 29,000 लोगों को उनकी सरकार रोजगार दिला पाई। इसका मतलब ये है कि ये 5 लाख मजदूर उन्हीं 15 लाख मजदूरों में से थे और उन 5 लाख मजदूरों में से वो कुल 29,000 को रोजगार दिला पाए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।